देख लीजिए थोड़ा सा ये कार्ड देख लीजिए कि आपको स्टाइपेंड कितना मिल रहा था, टेंथ में कितना परसेंटेज है और आईटीआई में कितना परसेंटेज है जो आपका सिलेक्शन हो गया था। आप जैसे काम क्या क्या करते थे यहाँ पे ये बता दीजिए। जैसे बहुत लोग अभी यानी कि नया नया apprentice करना चाह रहे हैं लोग, तो उसको क्या यानी कि बोलना चाहिए, क्या उनको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि मैंने पिछला वीडियो में आपको बताया था, एक पोस्ट भी मैंने किया था कि क्या मानी कि एक apprentice कैंडिडेट को मैं लाऊं, तो आप लोग बोले थे हाँ मिलाइए। तो देखिए भैया का apprenticeship कंप्लीट हो गया है, एस सी आर रायपुर यानी कि E L S electric loco shed Bhilai से कंप्लीट हो गया है। इनका जो है चौदह सितंबर इनका ज्वाइनिंग डेट है और तेरह सितंबर को इनका कंप्लीट हो गया, तो ये घर जा रहे हैं अभी। और देखिए सबसे पहले मैं इनका जो कार्ड है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, हाँ। उसके बाद आपसे यानी कि आपको थोड़ा सा विश्वास हो जाएगा इससे कि आप देख लीजिए, थोड़ा सा ये कार्ड देख लीजिए, आप लोग देख करके समझ गए होंगे कि देखिए यहाँ पे सारा कुछ लिखा है, मैं फोटो डाल दूंगा। यहाँ पे इनका नाम लिखा है, इनका एक्ट apprentice लिखा है, कहाँ से कर रहे हैं वो लिखा है, ब्लड ग्रुप लिखा है, कौन सा सेक्शन है वो लिखा है, और इनका फोटो apprenticeship रजिस्ट्रेशन नंबर है। तो हम इनसे जानते हैं कि आपका यानी कि सबसे पहले जो डिमांड रहता है लोगों का वो रहता है कि सैलरी कितना मिलता है। तो भैया आप सबसे पहले बताइए, अपना नाम बता दीजिए और अपना बता दीजिए कि एड्रेस वगैरह क्या है, आप कहाँ से हैं, आपका ट्रेड क्या है।
मेरा नाम राज कपूर है, मेरा ट्रेड इलेक्ट्रीशियन था और मैं यूपी बलिया का रहने वाला हूँ।
हाँ, और भैया आप अपना बता दीजिए कि आपको स्टाइपेंड कितना मिल रहा था यहाँ पर।
और पोर्टल पे तो दिखा रहा था नौ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये, पर आता है सैलरी नौ हज़ार चार सौ पाँच रुपये।
हाँ, और बता दीजिए छुट्टी के बारे में कुछ बता दीजिए, लोगों को बहुत कन्फ्यूजन रहता है।
छुट्टी वही पंद्रह मेडिकल मिलता है और दस सी एल मिलता है। और जैसे परमानेंट वालों का मेडिकल होता है तो तीस मेडिकल मिलता है, उन लोगों का पंद्रह जुड़ता है, लेकिन हम लोग का पंद्रह मेडिकल मिलेगा तो पंद्रह का फुल का फुल डे मिलता है और पेमेंट पूरा देता है।
हाँ। हम्म। अच्छा। अच्छा, और तीन सौ पैंसठ दिन में हम लोग को ड्यूटी कितना दिन तक करना पड़ता है?
दो सौ चालीस दिन करना पड़ता है, फिर भी अभी इसके बारे में मुझे पता नहीं, लेकिन दो सौ चालीस दिन मान्य है, क्योंकि अगर आपका दो सौ चालीस दिन नहीं हुआ, दो दिन अगर दो सौ अड़तालीस दिन हो रहा है तो आपको वो फिर ड्यूटी नहीं लेगा।
हाँ हाँ, दो सौ चालीस। हम्म। अच्छा।
आपका जिस दिन ज्वाइनिंग है, जिस दिन ख़त्म होने का वो है, वो रिलीज कर देगा उस दिन।
हम्म।
आपको करेंगे कि सर रोक दीजिए, दो दो सौ चालीस दिन मेरा पूरा हो जाए, तो ऐसा नहीं करेगा, आपको रिलीज कर देगा उसी दिन।
अच्छा भैया ये बताइए कि जैसे बहुत लोग पूछता है कि जैसे हम यहाँ पे यानी कि सरकारी रेलवे से, सॉरी, हम अगर प्राइवेट से apprentice किए तो क्या हमको सरकारी में यानी कि इसका फ़ायदा मिलेगा?
नहीं,
नहीं, बिल्कुल नहीं मिल सकता। बहुत लोग कमेंट करते हैं और मैं भी बता दिया हूँ कि देखिए आप लोग अगर प्राइवेट से किए हैं apprentice तो आपको सरकारी में नहीं मिलेगा।
मिलेगा नहीं।
जो आप सोच रहे हैं कि बीस परसेंट का कोटा जो है वो मिलेगा, वो नहीं मिलेगा आप लोग का। हाँ, और मैं थोड़ा सा और यानी कि थोड़ा सा कटअप के बारे में पूछ लेता हूँ भैया से कि आपका कटअप कितना था, यानी कि टेंथ में कितना परसेंटेज है और आईटीआई में कितना परसेंटेज है जो आपका सिलेक्शन हो गया था।
मेरा टेंथ में था एटी फाइव परसेंट और आईटीआई में था एटी फोर परसेंट।
हम्म। हाँ, तो आप लोग निकाल लीजिए, एवरेज जो है एटी फोर पॉइंट फाइव निकल रहा है एवरेज, तो इतना में हो गया था इनका। आपका सेशन क्या था भैया? सेशन इनका दो हज़ार इक्कीस से बाईस और हम लोग दो हज़ार बाईस से तेईस है।
बाईस था।
हाँ, इनका ज्वाइनिंग डेट भी सारा कुछ मैंने बता दिया है। और ये जो है ई एल एस यानी कि इलेक्ट्रिक लोको सेट भिलाई से apprentice कंप्लीट कर लिए हैं। और मैं थोड़ा सा इनसे यानी कि apprenticeship के फ़ायदे के बारे में पूछना चाहूँगा, तो आप बताइए कि जैसे इतना दिन तक किए तो आपको क्या लगता है इसका apprenticeship करने का फ़ायदा क्या है?
फ़ायदा है अभी मतलब कर रहे हैं तो फ़ायदा अभी नहीं, लेकिन वैकेंसी आएगी तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हम ही को मिलेगा, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि apprentice का अगर जो पहले के किए हैं और इस बार ग्रुप डी में अठारह वाले में एग्ज़ाम दिए होंगे, उनका तीस नंबर पे ही सिलेक्शन हुआ, आप लोग पता कर सकते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
अभी मतलब करेंगे तो थोड़ा वो लगेगा फिर, लेकिन लास्ट में आपको एक बार चांस देगा रेलवे, उसके लिए आप तैयार रहिए।
हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल।
apprentice करना, अगर आपके स्टेट में अगर वैकेंसी आ रही है तो आप एक साल तैयारी करिए, अगर नहीं आ रही है तो apprentice करना सही है।
हम्म। हाँ
ऐसे उधर उधर
हम्म। अच्छा चलिए ये हम बात कर लिए और थोड़ा सा इसका क्वार्टर और रूम का बता दीजिए कि क्या क्वार्टर मिलता है apprentice को।
apprentice वालों को क्वार्टर नहीं मिलता है, फिर भी अगर खाली वाली हो तो सर लोग बोल देते हैं कि जाके रह सकते हो साफ उफ करके, नहीं तो क्वार्टर नहीं मिलता है आप लोगों को।
हाँ। अच्छा आपका तो ये आईडी कार्ड ये वाला बना हुआ है, तो क्या आप यानी कि इससे जो है फ्री ट्रैवल कर सकते हैं?
नहीं कर सकते, अगर आपका इमरजेंसी है तो आप दिखा कर जा सकते हैं, अगर टीटी सही मिला तो कह लेगा कि हाँ ठीक है आप जा सकते हैं, तो ऐसा मतलब जा नहीं सकते आप।
हम्म।
ये बस आपके सेट के लिए जाने के लिए, सेट के अंदर फिर बाहर बस।
हाँ तो हाँ। अच्छा भैया आप ये बताइए कि आप यानी कि जैसे यहाँ कर रहे थे apprentice, तो आप काम क्या कर रहे थे और आप क्या क्या सीख गए हैं, ये बता दीजिए।
आप देखिए apprentice में आप किसी भी सेट में जाएंगे ना तो आपका ये रिलेटेड नहीं है कि आप इस स्टेट से हैं तो आपको उसी सेक्शन में भेजा जाएगा, अलग अलग भी सेक्शन में भेजा जाता है।
हाँ।
तो हम इलेक्ट्रिक से थे तो इलेक्ट्रिक का काम किए हैं, सर लोग थे उन लोग के साथ ड्यूटी लगता है, आठ घंटा काम करना पड़ता है।
अच्छा और ये बता दीजिए कि इसमें किस एज के ग्रुप वाले करते हैं? हालांकि मैंने बता दिया बहुत सारा यानी कि वीडियो में कि पंद्रह से चौबीस साल तक रहता है, और जो सरकार के द्वारा छूट मिलता है ओबीसी को तीन साल, एस सी एस टी को पाँच साल, ये सब मिलता है, ये सब है। तो खैर आपको मैं पिछले वीडियो पता चल गया होगा। आप ये बता दीजिए जैसे अभी आप कंप्लीट कर लिए हैं तो क्या आप अभी अपना पढ़ाई जारी रखेंगे या किस तरह से?
जारी रखना पड़ेगा क्योंकि अगला वैकेंसी का हम लोग इंतज़ार करेंगे, अगर मिल जाए आएगा वैकेंसी आना।
हाँ यानी कि अगला वैकेंसी जो आएगा इसके बाद इससे पूरा मौका उठाना है।
अगर इस बार आज apprentice कर रहे हैं, फिर एक साल बाद, एक साल बाद, तीन चार, एक बार आपको चांस देगा रेलवे, उसके लिए आप तैयार रहिए बस।
हाँ बिल्कुल। अच्छा भैया आप थोड़ा सा ये बता दीजिए, जैसे कंप्लीट कर लिया उसके बाद आपका एग्जाम किस तरह से होगा? क्या सीबीटी एग्जाम होता होगा आपका या सिर्फ प्रैक्टिकल पर ही नंबर आप लोगों को दिया जाएगा, ये बता दीजिए।
नहीं, इस बार तो एग्ज़ाम हटा दिया है, हम लोग को बुलाया है प्रैक्टिकल के लिए दो महीने बाद, क्योंकि हम लोग का अलग अलग बैच आया था, इसलिए हम लोग फर्स्ट बैच वाले तो जा रहे हैं, अभी सेकेंड वाले थर्ड वाले कर रहे हैं, उन लोगों का पूरा होगा तो हम लोग का प्रैक्टिकल कराएगा, उसके बाद नंबर दे देगा, उसके बाद फिर एग्ज़ाम नहीं होगा, इस बार एग्ज़ाम नहीं होगा।
हम्म। हम्म। और आपका उम्मीद कितना दिन तक है कि कब तक आपका सर्टिफिकेट आ सकता है?
सर्टिफिकेट apprentice वालों का तो सर्टिफिकेट फरवरी तक आ जाता है, हम लोग का हो सकता है कि फरवरी तक आ जाए।
अच्छा यानी कि आपका जैसे दो महीने के बाद आप यहाँ आइएगा, आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा, प्रैक्टिकल एग्जाम होगा तो क्या उसमें से जैसे कौन क्वेश्चन किस टाइप से रहेगा, क्वेश्चन सेट करेगा वही लोग, डिपार्टमेंट लोग, या किस तरह से रहेगा?
ये हम जहाँ यही लोको सेट में काम किए, यही लोग पेपर बनाएंगे, यही लोग जब प्रैक्टिकल अब देखते हैं कैसे कराते वो भी हमको पता नहीं है अभी।
अच्छा हाँ ये बात आपसे यानी कि पूछना भूल गए कि आप जैसे काम क्या क्या करते थे यहाँ पे, ये बता दीजिए।
यहाँ पे जैसे वर्कशॉप में इतना दिन तक रहे, एक साल आपने कंप्लीट किए, तो आप क्या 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 करते थे यहाँ पे?
वन काम वही सर लोग के साथ ड्यूटी लगता था क्योंकि अकेले छोड़ नहीं सकते, आप कुछ जानते नहीं, इसीलिए सीनियर टेक्नीशियन होता है उसके साथ लगा देते हैं कि आपको इनके साथ ये करके हेल्प करवाना है।
हम्म। हाँ। अच्छा, यानी कि ओवरऑल जो रहा है यानी कि तो आप बहुत सारा चीज़ सीख गए होंगे, कुछ बता दीजिए कि हाँ ये सब ये सब जान गए हैं, जैसे गाड़ी उड़ी हो गया इधर उधर आगे बढ़ाना, हमको पता है क्योंकि हम लोग का सीनियर है और ई टू सेक्शन का ये भाई है, तो हम लोग को पता है कि क्या क्या जानते हैं। खैर सारा कुछ ये जानते हैं, जितना भी हम लोग यानी कि शुरुआती दौर है तो ये सब कुछ जानते हैं, जितना भी यानी कि होता है लोगों के बारे में ना, वो सब लगभग लगभग सब कुछ सीखे हैं। वर्कर वन से लेकर के सिक्स तक होता है, है ना भैया? तो सब लगभग सब चीज़ सब जानते हैं क्योंकि हमको पता है। हाँ अच्छा, आप ये यानी कि लास्ट में ये बता दीजिए कि आपका सर्टिफिकेट कब तक आएगा, उम्मीद कब तक आने का?
उम्मीद मतलब यही है कि अभी हम लोग का दो महीने बाद प्रैक्टिकल होगा, प्रैक्टिकल के बाद हम लोग जनवरी फरवरी मतलब फरवरी लास्ट तक पे आ जाएगा सर्टिफिकेट।
यानी कि नहीं, इस बार सुन रहे हैं कि ज़्यादा देर तक नहीं कर रहा है लोग, प्रैक्टिकल का एग्जाम हो जाता है उसके बाद यानी कि एक महीना के अंदर में आ जाता है।
हाँ अदर भी जगह कर रहे थे तो उन लोगों से पता चला कि ये एक दो महीने बाद ही सर्टिफिकेट दे दे रहे हैं।
हाँ।
तो हम लोग का भी पहले वाला बैच है, इस बार एग्ज़ाम हटा दिया तो देखते हैं कब देता है, लेकिन जल्दी दे देगा, फरवरी माह में दे देगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, आप ना ओवरऑल लास्ट में आप थोड़ा सा, जैसे बहुत लोग अभी यानी कि नया नया apprentice करना चाह रहे हैं लोग, तो उसको क्या यानी कि बोलना चाहिए, क्या उनको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, किस चीज़ को ध्यान में रखना चाहिए, स्टडी से रिलेटेड सारा कुछ एक बार ओवरऑल मैसेज दे दीजिए कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इससे स्टडी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये सब।
आ, अगर हम यही कहना चाहते हैं कि अगर आपके स्टेट में वैकेंसी आ रही है तो आप एक साल तैयारी करिए जम के, अगर नहीं आ रही है तो वैसे आप घर पढ़ें, इससे अच्छा apprentice कर लीजिए, सबसे अच्छा।
हम्म। हम्म। अच्छा रहेगा ना?
हाँ बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आप आज कर लेंगे ना, दो चार साल बाद आपको दिखेगा कि हाँ कर लिए थे, अच्छा किए थे।
अच्छा। अच्छा, चलिए भैया बहुत बहुत आपका thank you है। दोस्तों मैं ये लास्ट में आपको एक बार फिर से दिखा चा-, दिखाना चाहता हूँ कि Indian Railway का है ये जो आप देख रहे हैं ना आईडी कार्ड, ये Indian Railway का है, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे। भैया जा रहे हैं, हम इनसे ज़्यादा यानी कि सवाल नहीं कर सकते क्योंकि इनका ट्रेन अभी है, आज ही ये घर आ रहे हैं। इस बार यानी कि अगला बार जब और आएंगे ना उस समय एकदम डिटेल से बैठ करके आपको पूरा फुल वीडियो मिलेगा। हाँ अभी थोड़ा सा जल्दबाजी में है इसलिए ज़्यादा आप यानी कि आपको नहीं बता सकते। और आपको डिटेल्स चाहिए जो भी वो आप कमेंट कीजिए, आपको कमेंट में सारा कुछ जवाब देंगे। और जो जो आप लोग कमेंट कीजिएगा, जो जो आपको ज़रूरत पड़ेगा, जो यानी कि जिस सवाल पर आपका डिमांड रहेगा उस सवाल पर मैं सारा कुछ आपको जवाब दे दूंगा। हाँ क्योंकि मैं भी यहीं से apprentice कर रहा हूँ, इन लोगों यानी कि भैया का यानी कि जूनियर हम ही लोग हैं, ठीक है। तो लगभग लगभग जो हम यानी कि हम लोग को नहीं पता रहेगा वो भैया से फ़ोन करके पूछ लेंगे और आपको बता देंगे। हाँ और चलिए यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत यानी कि thank you है। आप लोग आइए यहाँ पे कीजिए, ठीक है, आराम से कीजिए।
फूल लो फूल लो।
देखिए भैया जा रहे हैं अभी, ठीक है, अभी इनका ट्रेन है, अभी बैठेंगे उसके बाद चलेंगे। ये आईडी कार्ड में आपको फ़ोटो दिख जाएगा और जो भी आपका डिमांड रहेगा, जो भी आपका कुछ रहेगा आप लोग बताइएगा, आपको ज़रूर वो वीडियो मिलेगा। हाँ तो चलिए मिलते हैं इसका नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। ये हो गया। और आप ये बता दीजिए कि और कुछ छूट रहा है क्या?
काम के बारे में नहीं पूछ सकते, बता भी नहीं सकते ना, बस वर्कर सिक्स तक सही है, और कुछ कुछ नहीं।
हाँ हाँ खैर छोड़ो। हाँ हाँ सर, हाँ।
फरवरी।